अब विदेशों में बज रहा है shehnaaz Gill का डंका। ये बात जानना फैंस के लिए भी ज़रूरी है कि क्या हुआ है और कैसे हुआ है। पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस video में, तो प्लीज़ video को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz को बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है और बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। बिग बॉस 13 से ही ये चीज़ें हम सब ने देखी, लेकिन क्या विदेशों में भी Shehnaaz के इतने ज़्यादा फैंस हैं कि सिर्फ Shehnaaz ही Shehnaaz नज़र आती हैं, चाहे पूरी टीम ही क्यों ना उनके साथ हो। गाइस पूरी video देखिएगा क्योंकि फैंस के लिए ये सारी बातें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फैंस जिसके लिए दिन रात मेहनत करते हैं वो किस तरह से कामयाबी की पायदान चढ़ती जा रही हैं, ये सारी चीज़ें तो जानना ही होगी, क्योंकि उनकी मेहनत नज़र आती है, उनकी मेहनत किस कदर सफल होती है। Shehnaaz Gill पहुंची टिफ में, वहां तक पहुंचना सचमुच अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। Shehnaaz की मूवी को चुना गया और पहली एक ही ऐसी हिंदी फीचर फिल्म है जिसे चुना गया टिफ के लिए, और वहां पहुंचते ही मानो हर तरफ सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz का जलवा नजर आया। और ये चीजें बहुत ज्यादा इंडस्ट्री में तो नोटिस की ही गई, विदेशों में भी ये चीजें बहुत ज्यादा नोटिस की गई हैं कि किस तरह से फैंस Shehnaaz को अप्रिशिएट कर रहे थे। मीडिया में हर तरफ Shehnaaz के चर्चे रहे, ट्रेंडिंग लिस्ट में सबसे ऊपर Shehnaaz का नाम रहा और कई दिनों तक Shehnaaz पर आर्टिकल्स आते रहे। इंडिया में ही नहीं विदेशों में भी प्रिंट मीडिया भी Shehnaaz की दीवानी नजर आई और इस कदर आर्टिकल Shehnaaz पर आए ना कि सोशल मीडिया पर चारों तरफ सिर्फ Shehnaaz ही Shehnaaz नजर आई। Thank you for coming movie भी लगातार ट्रेंडिंग में बनी रही Shehnaaz की फैंस की वजह से, और Shehnaaz के विदेश में भी इतने ज्यादा फैंस हैं जो सिर्फ Shehnaaz के लिए ये इवेंट अटेंड करने आए थे और वहां जलवा सिर्फ Shehnaaz का नजर आया। पूरी स्टार कास्ट Shehnaaz के साथ थी, लेकिन ज्यादातर फैंस Shehnaaz के थे और पूरा का पूरा शो बुक्ड था। ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। हाउसफुल शो रहा और Shehnaaz को बहुत ज्यादा वहां पर भी प्यार मिला, जिसके वजह से टिफ में Shehnaaz के नाम की गूंज सुनाई दी। और टिफ से जुड़े हुए कई बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज Shehnaaz की रील वीडियोस को लाइक करते हैं और Shehnaaz को कुछ लोगों ने फॉलो करना भी स्टार्ट कर दिया है, चाहे डिजाइनर्स की बात की जाए या बड़े-बड़े मेकअप आर्टिस्ट की बात की जाए जो कि विदेशों से है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और Shehnaaz ने खुद अपने इंटरव्यू में कहा भी है कि हम कहाँ तो डिजाइनर कपड़े पहनने के लिए तरसते थे और आज विदेशी जो डिजाइनर्स हैं उनके कपड़े हम पहन रहे हैं, तो सचमुच ये एक प्राउड मोमेंट है। और Shehnaaz की मेहनत इस तरह नजर आती है और जिसके पीछे फैंस का भी बहुत बड़ा हाथ है। वेल गाइस, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में, comment में आकर हमें जरूर बताइए। video को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching guys.